हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सेमी फिनिश्ड कास्टिंग प्रोडक्ट्स के बारे में, जैसे कि ingot, Bloom, billet, slab. इन चारों के बारे में हम थोड़ा थोड़ा डिस्कस करेंगे और साथ में ये भी जानेंगे कि इन सेमी फिनिश्ड प्रोडक्ट से कौन सा फाइनल और फिनिश्ड प्रोडक्ट्स बनाया जाता है रोलिंग करके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो सबसे पहले ये डिस्कस कर लेते हैं कि आखिर सेमी फिनिश्ड कास्टिंग प्रोडक्ट क्या होता है। सेमी फिनिश्ड यानी कि नाम से ही क्लियर है, पूरी तरीके से फिनिश्ड नहीं है, आधा फिनिश्ड है। सेमी फिनिश्ड प्रोडक्ट्स को स्टील मिल्स में फिर से प्रोसेसिंग किया जाता है ताकि उससे फिनिश्ड और फाइनल प्रोडक्ट बनाया जा सके। यानी कि ये फाइनल प्रोडक्ट के जस्ट पहले का प्रोडक्ट है जिसे सेमी फिनिश्ड प्रोडक्ट कहा जाता है। और इसके चार टाइप्स हैं, ingot, Bloom, billet और Slab. इन चारों के बारे में अभी एक एक करके हम जानते हैं। सबसे पहला और सबसे बड़ा सेमी फिनिश्ड प्रोडक्ट होता है Ingot. Ingot जो है वो लार्ज रफ कास्टिंग होता है जिसको डिजाइन किया जाता है स्टोरेज करने के लिए या फिर मेटल को ट्रांसपोर्ट करने के लिए एक जगह से दूसरी जगह। इसका शेप जो है वो या तो रेक्टेंगुलर होता है या फिर स्क्वायर का होता है, स्क्वायर शेप का होता है। इसके कॉर्नर पे फिलेट रेडियस दिया जाता है, फिलेट, और ये टेपर्ड रहता है ज़्यादातर निचले हिस्से में और निचला हिस्सा जो है वो थोड़ा सा बड़ा रहता है। Ingot से फिर Bloom बनाया जा सकता है। वैसे तो Bloom को डायरेक्ट भी बनाया जाता है। Bloom क्या होता है अब जान लेते हैं। Bloom जो है Ingot से कम क्रॉस सेक्शन का होता है। इसका क्रॉस सेक्शन एरिया जो है 36 स्क्वायर इंच या फिर 230 स्क्वायर इंच से ज़्यादा होता है। मोस्टली ये रेक्टेंगुलर शेप में भी होता है या फिर स्क्वायर शेप में भी होता है और कहीं-कहीं पर राउंड शेप में भी बनाया जा सकता है Bloom. सिर्फ इसका क्रॉस सेक्शन एरिया जो है 36 स्क्वायर इंच से ज़्यादा होगा। और इससे जो फाइनल प्रोडक्ट मिलते हैं वो हो सकते हैं रेल्स, रॉड्स, सीमलेस पाइप। अब बात करते हैं billet की। Billet जो है वो या तो सर्कुलर क्रॉस सेक्शन एरिया का होगा राउंड, या फिर होगा स्क्वायर क्रॉस सेक्शन एरिया का। इसका क्रॉस सेक्शन एरिया 36 स्क्वायर इंच से कम होगा या फिर अगर हम सेंटीमीटर में कहें तो टू, टू थर्टी सेंटीमीटर स्क्वायर से कम होगा इसका क्रॉस सेक्शन एरिया। Billet को डायरेक्टली बनाया जा सकता है कंटिन्यूअस कास्टिंग के द्वारा, एक्सट्रूजन प्रोसेस के द्वारा, या फिर डायरेक्टली billet को प्रोड्यूस किया जाता है हॉट रोलिंग से, Ingot से डायरेक्ट या फिर Bloom से। Ingot और Bloom को दोनों में से किसी को भी रोल करके, हॉट रोल करके फिर से billet बनाया जा सकता है। Billet से बनने वाले फाइनल प्रोडक्ट हैं बार, रॉड और कुछ कम डाया के सीमलेस पाइप भी बनाए जाते हैं billet से।
नेक्स्ट है हमारा Slab. Slab का आप इमेज देख सकते हैं, राइट साइड पर है, रेक्टेंगुलर शेप का होता है। Slab को डायरेक्ट कास्टिंग से भी बनाया जाता है कंटिन्यूस कास्टिंग में, या फिर Slab को जो है Ingot से डायरेक्टली स्लैबिंग मिल में रोल करके निकाला जाता है। स्लैबिंग मिल से Ingot से डायरेक्ट Slab बनाया जाता है मोस्टली। Slab जो है उसको फिर फर्दर प्रोसेसिंग करके रोलिंग मिल्स में फिर से प्रोसेसिंग करके फाइनल प्रोडक्ट बनाया जाता है, जैसे मेटल की sheet, metal plates, strip, pipes और ट्यूब्स के फॉर्म में भी इसे फिर कन्वर्ट किया जा सकता है। तो ये Slab जो है ये डायरेक्ट Ingot से भी बनाया जा सकता है और डायरेक्ट कास्टिंग भी किया जाता है Slab का। तो चलिए एक डायग्राम के थ्रू अच्छे से समझते हैं फिर से। सबसे बड़ा सेमी फिनिश्ड कास्टिंग प्रोडक्ट होता है Ingot. Ingot से फिर Slab बनाया जाता है और Ingot से ही Bloom बनाया जाता है। Bloom को फिर से प्रोसेस करके Billet बनाया जाता है। अब Bloom और Billet में क्या डिफरेंस है? Bloom का जो क्रॉस सेक्शन एरिया है वो 36 स्क्वायर इंच से ज़्यादा होगा। अगर सेंटीमीटर में कहें तो 230 सेंटीमीटर स्क्वायर से ज़्यादा होगा उसका क्रॉस सेक्शन एरिया, जबकि Billet का क्रॉस सेक्शन एरिया जो है वो 36 स्क्वायर इंच से कम होगा। अगर हम सेंटीमीटर में कहें तो 230 सेंटीमीटर स्क्वायर से कम होगा। Billet को फिर से रोल करके बार बनाया जाता है, सर्कुलर भी हो सकते हैं, रेक्टेंगुलर भी हो सकते हैं। Slab को डायरेक्ट कास्टिंग करके भी बनाया जा सकता है, ब्लूम्स को भी और Billet को भी डायरेक्ट कास्टिंग करके भी कंटिन्यूअस कास्टिंग मशीन से बनाया जा सकता है। अब इस डायग्राम में देखिए, Ingot से Slab बना बन रहा है, Slab से सीट और सीट से फिर उसे कन्वर्ट कर दिया जा रहा है कॉइल में प्रोसेसिंग करके। Ingot से Bloom भी बनता है, Bloom से फिर उसे स्ट्रक्चरल बीम्स में और चैनल्स में कन्वर्ट किया जा सकता है और इसी Bloom को फिर Billet में चेंज किया जा सकता है और Billet को बार में चेंज किया जा सकता है, बार को रॉड में चेंज किया जा सकता है। तो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।